नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूँ प्रधानमंत्री आवास योजना के बारे में। तो इस वीडियो में बताऊंगा कि झारखंड में प्रधानमंत्री आवास योजना का जो न्यू रजिस्ट्रेशन है, जो नया आवेदन है, वो चालू हो चुका है। बहुत सारे जिलों में, बहुत सारे ब्लॉकों में ये सारे अभी प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप यह कैसे पता कर सकते हैं कि आपके यहाँ, आपके पंचायत में, आपके ब्लॉक में, आपके ज़िला में यह अभी प्रक्रिया शुरू हुई है कि नहीं हुई है, आवेदन वाला प्रक्रिया शुरू हुई है कि नहीं हुई है। और मैं आपको सारी प्रक्रिया बताऊंगा कि आप इसमें आवेदन कैसे कीजिएगा और आपको इसके लिए क्या-क्या कागजात यानी कि क्या-क्या आपको डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता पड़ेगी। तो सारे जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस चैनल पर मैं झारखंड सरकार और भारत सरकार के द्वारा जितना भी न्यू योजना शुरू की जाती है, मैं सारा का अपडेट आप तक पहुंचाता हूं, जिससे आप इस योजना का, सरकारी योजना का लाभ लेने से वंचित ना रह जाओ। तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बताता हूं कि आप यह कैसे पता लगा सकते हैं कि आपके यहाँ, आपके पंचायत, जिला में, ब्लॉक में अभी आवास योजना के लिए न्यू आवेदन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो इसके लिए देखिए आपको करना क्या है, तो मैं इसमें आपको दो तीन तरीका बताऊंगा कि कैसे आप यह पता लगा सकते हैं। तो आप इसे पता लगाने के लिए सबसे पहले आपको आपके जो पंचायत का मुखिया है उससे भेंट करना होगा, या पंचायत सचिव है, जो पंचायत सचिव है उससे भेंट करना होगा। तो उससे मिलकर आपको यह पता लगाना होगा कि आपके यहाँ क्या आवास सॉफ्ट में न्यू रजिस्ट्रेशन हो रहा है। तो आपको देखिए जाकर क्या बोलना है, मुखिया या पंचायत सचिव से जाकर आपको यह पूछना है कि क्या अभी प्रधानमंत्री आवास योजना में आवास सॉफ्ट में नाम चढ़ रहा है, नया नाम चढ़ रहा है, नया आवेदन हो रहा है। तो आप यह जाकर उससे पूछिएगा तो ये वह आपको ये इसके बारे में जानकारी जरूर देगा। अगर आपको पंचायत सचिव या मुखिया जानकारी नहीं देता है तो ऐसे में आप जानकारी कहाँ से पा सकते हैं। तो इसके लिए आपको अपने ब्लॉक जाना होगा। ब्लॉक में जाकर देखिएगा कि वहाँ पर एक प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए एक प्रोफेशनल ऑफिस खुला हुआ होगा। तो आप उस ऑफिस में जाकर देखिएगा तो वहाँ पर एक ऑपरेटर होगा जो प्रधानमंत्री आवास योजना का रजिस्ट्रेशन करता है। तो आपको उससे जाकर मिलना होगा। अगर आवास सॉफ्ट में खुल गया है, अगर प्रधानमंत्री आवास सॉफ्ट झारखंड का जो आपके ब्लॉक में अगर खुला है तो वो आपका रजिस्ट्रेशन कर देगा। तो इसके लिए आपको कुछ महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट्स लगेगी जो मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ, तो आप लोग इसे लिख कर भी रख सकते हैं। तो देखिए सबसे पहला आपका पहचान पत्र लगेगा, जिसमें आप अपना आधार कार्ड देना अनिवार्य है, या वोटर कार्ड हो या कोई भी कार्ड हो, लेबर कार्ड हो, कुछ भी दे सकते हैं, पर आधार कार्ड देना अनिवार्य है। तो आप अपना आधार कार्ड तैयार रखें।
दूसरा नंबर में आपको बैंक खाता का नंबर लगेगा, बैंक खाता का जेरोक्स लगेगा, आधार कार्ड का भी जेरोक्स लगेगा और बैंक खाता का भी जेरोक्स लगेगा। बैंक खाता का जेरोक्स इसलिए लिया जाता है क्योंकि आपका जो पैसा वो बैंक खाते में ही भेजता है। तो दूसरा नंबर हो गया बैंक खाता का जेरोक्स लगेगा। तीसरा नंबर पे आपका राशन कार्ड लगेगा, तो तीसरा नंबर में राशन कार्ड का जेरोक्स आपको देना है। चौथा नंबर में आपका जो ज़मीन का पर्चा है, आप जो उस ज़मीन पे रहते हैं जहाँ पर न्यू घर बनवाना चाहते हैं तो उसका पर्चा भी लगेगा। तो पांचवा नंबर पे आपको दो पासपोर्ट साइज का फ़ोटो लगेगा। अगर इसके अलावा कोई भी डॉक्यूमेंट्स आपको लगता है तो आप इससे जाकर अपने ब्लॉक में या पंचायत में पता कर सकते हैं कि आपको और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगी। तो आप इसे एक बार जाकर पंचायत में भी अच्छी तरह से पता कर लें। तो दोस्तों इस वीडियो में मुझे जितना जानकारी मिला था मैं आप तक पहुंचा दिया हूं। अगर इसके बारे में कोई और जानकारी आती है तो उसे भी मैं आप तक ज़रूर पहुंचाऊंगा। तो मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड।